जय हिंद साथियों, आज के यह वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है। यह उन साथियों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है जिनका बिहार एसएससी का mains परीक्षा देना है, जिन्होंने पीटी परीक्षा पास कर चुका है। ये परीक्षा 2014 में हुई थी और 13 दिसंबर को इसकी mains की परीक्षा होने वाली थी, परंतु कुछ कारणों की वजह से ये परीक्षा जो है वो टल गई और ये high court में चली गई। high court में जाने के वजह से ये परीक्षा जो है वो फ़िलहाल स्थगित मानी जा रही थी, परंतु high court ने आयोग को यह छूट दे दी है कि वो परीक्षा ले सकता है। तो आयोग ने क्या कुछ कहा है इसको लेकर एक आधिकारिक लेटर भी जारी किया है, जिसके बारे में हम आज की इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं। तो बने रहिए हमारे साथ और इस वीडियो को अंत तक देखें, क्योंकि इसमें आयोग द्वारा जो भी कारण और उसका निदान बताया गया है उसे सविस्तार आपको बताया जाएगा। आप आगे भी आने वाले ऐसे जानकारी के लिए हमसे जुड़ने के लिए सब्सक्राइब हमारे चैनल को ज़रूर करें और वीडियो अच्छा लगे तो इसे शेयर ज़रूर करें। तो आइए साथियों, देखते हैं बिहार कर्मचारी चयन आयोग ने इस परीक्षा को लेकर क्या कुछ सूचना जारी किया है। बने रहिए वीडियो में और देखते हैं किसने क्या कहा है। देखिए, ये ज्ञापांक संख्या है आपका तीन हज़ार सतासी आवश्यक सूचना, और इसे जारी किया गया है पटना से 9 दिसंबर 2020 यानी कि आज ही के दिन। आयोग कह रहा है कि आयोग के आवश्यक सूचना ज्ञापांक एक हज़ार नौ सौ निन्यानवे दिनांक सत्ताईस दस दो हज़ार बीस द्वारा विज्ञापन संख्या zero six zero six zero one one four प्रथम इंटर स्तरीय संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2014 की मुख्य परीक्षा की तिथि तेरह बारह दो हज़ार बीस निर्धारित की गई थी। एलपीए नंबर दो सौ छिहत्तर ऑब्लिक दो हज़ार बीस में माननीय उच्च न्यायालय पटना द्वारा दिनांक आठ बारह दो हज़ार बीस को न्यायाधीश पारित किया गया है। पारित न्यायाधीश द्वारा दिनांक तेरह बारह दो हज़ार बीस को आयोग द्वारा परीक्षा आयोजित की जाए जाने की अनुमति प्रदान की गई है। यानी कि ये बहुत बड़ी सूचना है कि कोर्ट ने आयोग को परीक्षा जारी ये कंडक्ट कराने का अनुमति दे दिया है। अब देखिए कि आयोग इस पर क्या निर्णय लिया है। आयोग द्वारा कहा जा रहा है कि दिनांक तेरह बारह दो हज़ार बीस को प्रथम इंटर स्तरीय संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2014 की निर्धारित मुख्य परीक्षा को आयोजित करने में कतिपय कठिनाइयां हैं। आयोग कह रहा है कि ये जो परीक्षा होने वाली है तेरह दिसंबर को मुख्य परीक्षा बिहार एसएससी की, उसे उसे लेने में इसे कुछ कठिनाइयों का सामना करना पड़ सकता है, इसलिए इसके बारे में इसने बिंदुवार कुछ बातें कही हैं जो इस प्रकार है।
आयोग कहता है कि परीक्षा को निर्धारित तिथि से कम से कम सात दिन पूर्व प्रवेश पत्र आयोग के वेबसाइट पर अपलोड किया जाना आवश्यक है ताकि सभी परीक्षार्थियों द्वारा ससमय प्रवेश पत्र डाउनलोड किया जा सके। इतना समय इसलिए भी आवश्यक है कि यदि परीक्षार्थी के प्रवेश पत्र में कोई त्रुटि हो या उसे डाउनलोड करने में कठिनाई हो तो इन समस्याओं या कठिनाइयों का ससमय निष्पादन निराकरण किया जा सके। ये भी एक अच्छा ये पॉइंट है आयोग के द्वारा। और उसने दूसरे पॉइंट में कहा है कि इस परीक्षा से संबंधित अनेक अभ्यर्थी राज्य के बाहर रह रहे हैं, जिन्हें वापस आकर परीक्षा में शामिल होने के लिए कुछ समय की आवश्यकता होगी। तीसरा, दिनांक तेरह बारह दो हज़ार बीस के पश्चात बीस बारह दो हज़ार बीस को रविवार है, जिस दिन कंबाइंड डिफेंस सर्विसेज यानी कि सीडीए की परीक्षा है, और दिनांक सत्रह बारह दो हज़ार बीस एवं अट्ठारह बारह दो हज़ार बीस को बिहार लोक सेवा आयोग की परीक्षा यानी बीपीएससी की परीक्षा है, और दिनांक पंद्रह बारह दो हज़ार बीस से तेईस बारह दो हज़ार बीस तक विश्वविद्यालयों में विश्वविद्यालयीय परीक्षाएँ हैं, जबकि प्रथम इंटर स्तरीय संयुक्त मुख्य प्रतियोगिता परीक्षा 2014 के लिए कई कॉलेजों को भी परीक्षा केंद्र बनाया गया है। इस प्रकार से सत्रह बारह दो हज़ार बीस से तेईस बारह दो हज़ार बीस के दौरान परीक्षा के आयोजन में कठिनाई हो रही है। ठीक है, ये तो आयोग ने कहा। फिर आयोग ने कहा कि अब कब कराया जाना है, इसके बारे में भी ये बता रहा है। चौथा पॉइंट में तो वैसे आयोग ने कहा है कि परीक्षा को स्वच्छ एवं कदाचार मुक्त करवाने हेतु कतिपय ठोस व्यवस्था कराया जाना आवश्यक। जिस प्रकार से आपको पता है कि विगत दिनों में जो भी परीक्षाएँ हुई हैं, प्रतियोगी परीक्षाएँ, उसमें कदाचार के आरोप लगते रहे हैं और इसके वजह से ही ये भी परीक्षा कई बार हुई और रद्द हुई। अब आगे देखिए, इसमें आयोग ने बताया है कि किस दिन वो परीक्षा लेने वाला है। तो आयोग ने कहा है कि छात्रों के हित को देखते हुए दिनांक तेरह बारह दो हज़ार बीस की निर्धारित परीक्षा तिथि में आंशिक संशोधन करते हुए उक्त परीक्षा दिनांक पच्चीस बारह दो हज़ार बीस को दो पालियों में आयोजित की जाएगी। मुख्य परीक्षा हेतु अभ्यर्थियों के प्रवेश पत्र शीघ्र ही आयोग के वेबसाइट पर अपलोड कर दिए जाएंगे। अभ्यर्थियों को निर्देश दिया जाता है कि अद्यतन सूचना हेतु आयोग के website H T T P oblique oblique B S S C dot B I H dot N I C dot in का सतत अवलोकन करते रहे। यानी कि जो बिहार एस एस सी की आधिकारिक वेबसाइट है उसको आप देखते रहिए। बाकी की सूचना के लिए आप हमारे चैनल से जुड़े रहें। तो अंत में कुल मिलाकर आयोग यही कह रहा है कि पच्चीस बारह दो हज़ार बीस को आपकी परीक्षा होगी, ये दो पालियों में होगी, इसलिए आप अपनी तैयारी के लिए मतलब जी जान लगा दीजिए। तब तक के लिए धन्यवाद। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई सूचना के साथ। हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और इस वीडियो को अपने लो दोस्तों में।